हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं अजय सिंह आपका orator groups में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है high school poem the psalm of life, अर्थात जीवन का स्तुति गान, composed by famous poet H.W. Longfellow. देखते हैं मित्रों पहला stanza. Life is real, life is earnest. Life जीवन, रियल वास्तविक, अर्नेस्ट गंभीर। जीवन वास्तविक है, जीवन गंभीर है, जीवन सच्चा है। And the grave is not its goal. Grave कब्र, गोल लक्ष्य। पोएट क्या कह रहे हैं कि जीवन का लक्ष्य केवल कब्र नहीं है। बहुत से लोगों का कहना होता है क्या होगा, आज नहीं तो कल मरना ही है। तो सिर्फ मरना हमारा लक्ष्य नहीं है, बल्कि हमको ईश्वर ने ये जीवन दिया है और इसमें हमको कुछ लक्ष्यों को प्राप्त करना है। तो पोएट इस स्टेंजा में कह रहे हैं कि जीवन वास्तविक है, जीवन गंभीर है और कब्र ही हमारा एकमात्र लक्ष्य नहीं है। डस्ट थो आर्ट, डस्ट धूल, थो मीन्स यू तुम, आर्ट मीन्स आर है। To dust returns was not spoken of the soul. धूल से तुम बने हो और धूल में ही मिल जाना है। यह प्रसिद्ध कहावत है। पोएट कह रहे हैं was not spoken of the soul, soul अर्थात आत्मा। यह बात आत्मा के लिए नहीं कही गई है क्योंकि आत्मा तो अजर अमर है। जीवन वास्तविक है, जीवन गंभीर है और इस जीवन का एकमात्र लक्ष्य कब्र नहीं है। ये बात सत्य है कि हम धूल से बने हैं और एक दिन धूल में मिल जाना है, परंतु यह बात आत्मा के लिए सत्य नहीं है, यह आत्मा के लिए नहीं कही गई। Not enjoyment and not sorrow. Enjoyment सुख, सौरो दुख, तो ना ही सुख और ना ही दुख is our destined end और वे। डेस्टिन्ड भाग्य में लिखा हुआ या नियति में लिखा हुआ, हमारे भाग्य के अंतिम अथवा रास्ते में या हमारे भाग्य में पहले से लिखा हुआ ही सुख और दुख हमारा लक्ष्य नहीं हो सकता। बट टू एक्ट, क्यों? क्योंकि हमें नियति या अपनी किस्मत कैसे बनानी है, कार्य करके। बट टू एक्ट, हमें कार्य करना है, दैट ईच टुमारो, जिससे प्रत्येक टुमारो आने वाला कल, फाइंड अस हमें प्राप्त होगा, फर्दर अच्छा, देन टुडे आज से अच्छा प्राप्त होगा। क्या कह रहे हैं बच्चे इस स्टेंजा में पोएट कि सुख और दुख जो हमें प्राप्त हो रहा है तो हमको ये सोच के नहीं बैठना कि ये तो हमारे भाग्य में पहले से लिखा हुआ है, लेकिन हमें कठिन परिश्रम करनी है। But to act that each tomorrow, जिससे प्रत्येक आने वाला कल, फाइंड अस हमें प्राप्त होगा, फर्दर देन टुडे आज से अच्छा।
देखते हैं बच्चों अगला stanza. In the world's broad field of battle, यह जो पूरा संसार है यह विस्तृत युद्ध का मैदान है। ब्रॉड विस्तृत, बैटल युद्ध, यह विस्तृत युद्ध का मैदान है। In the bivouac of life, और जीवन क्या है, इसकी एकमात्र शरण स्थली है। जिस प्रकार से जब सैनिक युद्ध पर जाते हैं तो रात्रि विश्राम के लिए अपना पड़ाव बनाते हैं, तो उसी प्रकार से हमारे कर्तव्यनिष्ठ मार्ग पर यह जीवन मात्र एक शरण स्थली है, यह स्थायी पड़ाव है। बी नॉट लाइक डम्ब, हमको अपने इस जीवन काल में गूंगे, डम्ब अर्थात गूंगे, ड्राइवन कैटल, हाँके हुए या चरने के लिए भेजे गए जानवर की तरह जीवन व्यतीत नहीं करना। फिर से देखिए, be not like dumb driven driven cattle, भगाए गए पशुओं की तरह गूंगा मत बनो। Be a hero in the strife, strife मतलब संघर्ष, हीरो मतलब नायक। इन संघर्षों का सामना नायक की तरह करो। क्या कहा इस स्टेंजा में बच्चों पोएट ने कि यह संसार युद्ध का विस्तृत मैदान है और जीवन इसमें केवल एक शरण स्थली है। इस जीवन में गूंगे और चराने के लिए छोड़े गए जानवरों की तरह मत जियो, बल्कि कठिनाइयों का नायक की तरह सामना करो। अगला stanza, let us then be up and doing. अब पोएट यहाँ पर बता रहे हैं कि हमें अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए क्या करना है। लेट अस, चलो अब, देन बी अप, उठें, एंड डूइंग, और काम करें। सब कुछ छोड़ करके केवल तत्काल तैयार होइए और अपने कार्य में लग जाइए। किस कार्य में? अपने लक्ष्य को प्राप्ति करने में। With a heart for any fate, heart हृदय, और हृदय का अर्थ किससे होता है? ताकत और साहस से भी होता है। तो दिल से किसी भी भाग्य के लिए, मतलब अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए दिल से उस कार्य को करने में लग जाइए। स्टिल अचीविंग, स्टिल लगातार, अचीविंग प्राप्त करना, स्टिल पुनः लगातार, परसुइंग पीछा करना या अनुसरण करना। तो लगातार उसे प्राप्त करने का हमें प्रयत्न करना चाहिए। स्टिल परसुइंग, हमेशा उसका अनुसरण करना चाहिए। किसका? लक्ष्य को प्राप्त करने वाले मार्ग का अनुसरण करना चाहिए। Learn to labour and to wait, मजदूरों से सीखो जो कठिन परिश्रम करते हैं और फल की इंतजार नहीं करते। उनको पता है कि आज नहीं तो कल हमको फल मिलेगा, हमारा कार्य है कठिन परिश्रम करना। तो लर्न टू लेबर, कठिन परिश्रम करो, एंड टू वेट, और फल तो हमें मिलेगा ही। बहुत ही प्यारी पोएम बच्चों H.W. Longfellow ने आप लोग के लिए दी। मैंने इसकी अच्छे से व्याख्या आप लोगों को समझा दी। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब न किया हो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।